दोस्तों स्वागत है आपका अपने YouTube channel Pandey ji technical में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको यूपी पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जामिनेशन से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे और साथ ही साथ दोस्तों हम आपको एक ऐसा क्वेश्चन देंगे जो थोड़ा सा ट्रिकी होगा और उस क्वेश्चन को सॉल्व करके आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। सिंपल क्वेश्चन होगा दोस्तों, अपवर्तन पर आधारित होगा। यदि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा तो आप ज़रूर उस क्वेश्चन को सॉल्व करके हमारे कमेंट बॉक्स में कॉमेंट ज़रूर करेंगे। देखिए दोस्तों, हम आपको बता दें, सबसे पहले बात क्वेश्चन नंबर वन से हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है दोस्तों कि हीरे का अपवर्तनांक दो है तो हीरे और वायु के लिए क्रांतिक कोण कितना होगा। सबसे पहली बात बता दें, यहाँ पे हरी लिखा है वो कोई मैटर नहीं करता, हीरा है, हीरा का अपवर्तनांक यदि दो है तो हीरा और वायु के लिए क्रांतिक कोण की वैल्यू पूछ रही है। क्रांतिक कोण, क्रांतिक कोण और अपवर्तनांक में हम एक रिलेशन जानते हैं कि साइन सी की जो वैल्यू होती है वो होती है आपकी वन बाई एन के बराबर। साइन सी की जो वैल्यू होती है वो होती है वन बाई एन के बराबर, यानी कि n is equal to one by sine C. ये सभी स्टूडेंट ने पढ़ा होगा ये रिलेशन को। तो इस तरीके से यदि इस रिलेशन के अकॉर्डिंगली यदि हम सॉल्व करेंगे दोस्तों तो हमको क्या मिलेगा, sine C is equal to हमारा मिल जाएगा, साइन सी की वैल्यू जो होती है वन अपॉन एन के बराबर होती है और एन हमारा दो दिया हुआ है तो वन बाई टू के बराबर हो गया। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि साइन सी की वैल्यू जो है किसके बराबर हो गई, तो वन बाई टू के बराबर हो गई। अब हमको ये पता करना है कि साइन में वन बाई टू कितने डिग्री का मान होता है। तो जो साइन में वन बाई टू होता है वो थर्टी डिग्री का मान होता है। तो इसलिए हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि sine C is equal to इसकी जो वैल्यू है वो हमारी हो गई साइन थर्टी डिग्री के बराबर, यानी कि sine C is equal to हमारी वैल्यू हो गई थर्टी डिग्री के बराबर। तो यहाँ से हम साइन से साइन जनरली कैंसिल कर सकते हैं, तो हमारी सी जो है, जो क्रांतिक कोण की वैल्यू है, उसका वैल्यू आ जाएगा थर्टी डिग्री। तो यहाँ पे हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा थर्टी डिग्री। तो यहाँ ये जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अपवर्तनांक और क्रांतिक कोण के बीच यदि आपको रिलेशन पता होता तो आप बहुत आसानी के साथ लगा लेते। बढ़ते हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है कि यदि दो माध्यमों के पृथककारी तल पर प्रकाश लंबवत आपतित होता है तो अपवर्तन कोण होगा। देखिए दोस्तों, ये ओरली क्वेश्चन है, थोड़ा सा ट्रिकी है। हम आपको बता दें कि यदि कोई दो माध्यम है, दो पृथककारी माध्यम है, इसके तल पर यदि कोई भी प्रकाश लंबवत आपतित होता है तो अपवर्तन कोण का मान कितना होगा। ठीक है, सबसे पहली बात, एक कॉन्सेप्ट आप अपने दिमाग में रख लीजिए कि कोई भी प्रकाश यदि लंबवत आपतित होगा तो अपवर्तन कोण का मान वहाँ पे जीरो डिग्री होगा। ठीक है, अपवर्तन कोण का मान जीरो डिग्री होगा, जबकि आपतित हो रहा है कितने डिग्री से, नब्बे डिग्री से। तो ये कंफ्यूज करने के लिए आपके पास एक ऑप्शन नाइन्टी डिग्री भी रहता है, लेकिन इसको यहाँ पे ध्यान में नहीं रखना है। हमको कॉन्सेप्ट सिर्फ ये लगाना है कि कोई भी प्रकाश यदि हमारी लंबवत आपतित होगी तो लंबवत लंबवत आपतित प्रकाश के लिए जो हमारे अपवर्तन कोण का मान होगा वो होगा हमारा जीरो डिग्री। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हमारा हो जाएगा जीरो डिग्री। ये क्वेश्चन जो है दोस्तों ये बहुत बार पूछा गया है। ठीक है, यदि आप लेटरल एंट्री का एग्जाम दे रहे हैं उसमें भी दो चार बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, चाहे आप ए ग्रुप से दे रहे हैं, आप किसी भी ग्रुप से दे रहे हैं, यदि उसमें लाइट सेक्शन है तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, क्योंकि ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है। अब बढ़ते हैं हम दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है दोस्तों कि जब एक वर्णी प्रकाश, हम सबसे पहली बात बता दें कि मोनोक्रोमेटिक लाइट किसे कहते हैं। मोनोक्रोमेटिक लाइट क्या होती है? सिंगल रे ऑफ लाइट को मोनोक्रोमेटिक लाइट कहते हैं। जैसे लेजर की जो लाइट होती है वो हमारी मोनोक्रोमेटिक लाइट होती है, उसमें कोई बंडल ऑफ रेज नहीं होती। यदि उसमें बंडल ऑफ रेज नहीं है तो वो मोनोक्रोमेटिक है। तो यदि मोनोक्रोमेटिक लाइट की किरण जो है जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करेगी तो उसका यहाँ पे कॉन्सेप्ट देखिए, ये कोई मोनोक्रोमेटिक लाइट है, ठीक है, ये मान लीजिए हमारी कोई मोनोक्रोमेटिक लाइट है, एक मीडियम से हमारे दूसरे मीडियम में यदि हम प्रवेश कर रही है, जाहिर सी बात है जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में प्रवेश करेगी तो मीडियम के डेंसिटी के अकॉर्डिंग या तो वो away from the normal band होगी या टुवर्ड्स द नॉर्मल बैंड होगी। तो लिखा है क्वेश्चन कि उसमें कि उस तो उसका उसका क्या, ठीक है, तरंग दैर्ध्य अपवर्तित रहता है, ऑप्शन नंबर ए है, वेग अपवर्तित रहता है, आवृत्ति अपवर्तित रहती है, या तीनों में परिवर्तन होता है। ठीक है, यानी कि तरंग दैर्ध्य, वेग और आवृत्ति तीनों में आपका परिवर्तन होता है। इसलिए जो है संयुक्त प्रवेश परीक्षा 1996 में दिया गया है, लेकिन उसके बाद भी कई बार रिपीट हुआ है। आपको बता दें कोई भी किरण रहती है जब पहले माध्यम से दूसरे माध्यम में यदि वो प्रवेश करेगी तो उसका जो आवृत्ति होती है, उसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो हमारी अपवर्तित रहती है। चाहे कोई भी माध्यम में प्रवेश करे, चाहे वो सेम माध्यम में रहे, अपवर्तित रहती है तो आवृत्ति, फ्रीक्वेंसी नेवर बी चेंज। ठीक है, तो आवृत्ति जो है हमारी अपरिवर्तित रहती है। अब हम आगे बताते हैं, आगे क्वेश्चन क्या है, ये क्वेश्चन है आपका और यही आपके लिए वो क्वेश्चन है जो आपको कमेंट बॉक्स में सॉल्व करके आंसर देना है। पहला क्वेश्चन है कि वायु के सापेक्ष जल, ठीक है, तथा कांच के अपवर्तन क्रमशः चार बटा तीन और तीन बटे दो हैं। ठीक है, हमारा दे दिया है अपवर्तन, तो अपवर्तनांक दे दिया है और कांच के जल के सापेक्ष अपवर्तनांक हमारा पूछ रहा है। क्या क्या दे दिया है, वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक और वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक। तो वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक की वैल्यू चार बटे तीन दी गई है, वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक की वैल्यू जो है तीन बटे दो की दी गई है। अब आपको बताना है कि जल का अपवर्त, जल का सापेक्ष अपवर्तनांक कितना होगा। ये दो तीन बार क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, यही आपके लिए वो क्वेश्चन है जो आपको करके बताना है। संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2006 और 2011 में ये पूछा गया है। करेक्ट आंसर जो भी होगा दोस्तों वो आप कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। साथ ही बता दें दोस्तों कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। धन्यवाद।